प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज शिक्षक पर्व को संबोधित किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि कोरोना में शिक्षकों ने कई चुनौतियों का समाधान किया, लेकिन शिक्षकों के पास अपनी क्षमताएं आगे बढ़ाने का मौका है। उन्होंने कहा कि विद्या सभी संपत्तियों में सबसे बड़ी संपत्ति है, क्योंकि विद्या ही ऐसा धन है जो दूसरों को दान करने से बढ़ती है। प्रधानमंत्री ने शिक्षक पर्व पर जुड़े टीचर्स से कहा कि किसी को कुछ सिखा देने का जो सुख होता है वो अलग ही होता है। विद्यांजलि 2.0 इस पुरातन परंपरा को नए कलेवर में मजबूत करेगी।
विद्या सभी संपदाओं में, सभी संपत्तियों में सबसे बड़ी संपत्ति है, क्योंकि विद्या ही ऐसा धन है जो दूसरों को देने से, दान करने से बढ़ती है। विद्या का दान शिक्षा देने वाले के जीवन में भी बहुत बड़ा परिवर्तन लाता है। इस कार्यक्रम में जुड़े आप सभी शिक्षकों ने भी हृदय से ये महसूस किया होगा, किसी को कुछ नया सिखा देने का जो सुख और संतोष होता है वो अलग ही होता है। विद्यांजलि 2.0 इसी पुरातन परंपरा को अब एक नए कलेवर में मजबूत करेगी। देश ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के साथ सबका प्रयास का जो संकल्प लिया है, विद्यांजलि 2.0 उसके लिए एक बहुत ही जीवंत प्लेटफॉर्म की तरह है, वाइब्रेंट प्लेटफॉर्म की तरह है।
ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए देखते रहिए news plus. News plus 24 into seven channel को सब्सक्राइब करें, अपडेट के लिए बेल आइकन को दबाएं।